दोस्तों, हमारे देश के फिल्मी कलाकार पर्दे पर जितने हीरो दिखाई देते हैं, असल जिंदगी में शायद वो उतने ही डरपोक होते हैं। ऐसे अगर किसी फिल्मी कलाकार का नाम हम आपसे जानना चाहें तो आपकी नज़रों में वो कौन है, कमेंट में ज़रूर बताइएगा। लेकिन आज के इस वीडियो में हम जिस फिल्मी कलाकार की बात करने वाले हैं वो है आमिर खान। जी हाँ, और हम ऐसा क्या क्यों रहे हैं और देश में आखिर ऐसा क्या हो गया है कि जिस मुद्दे पर आमिर खान बोल नहीं पा रहे हैं, आखिर किसके डर की वजह से वो चुप हैं, बताते हैं आपको इस वीडियो में। नमस्कार, मैं हूं girraj sharma और आप देख रहे हैं Saral Talk. दोस्तों, आमिर खान की फिल्म आपको याद होगी 3 idiots, जिसमें उन्होंने एक रैंचो का किरदार निभाया था और वो रैंचो का किरदार जिस असल जिंदगी में जिस पर आधारित था वो है सोनम वांगचुक, जो कि एक सोशल एक्टिविस्ट है, क्लाइमेट के लिए काम करते हैं लद्दाख में। वो 20 दिन से भूख हड़ताल पर हैं, आज उनका 20वां दिन है। बाकायदा उन्होंने अपने Twitter से पोस्ट भी किया। वो हर रोज पोस्ट करते हैं और अपनी हालत के बारे में बयां करते हैं, बताते हैं।
Hello and greetings from the high Himalayas.
Greetings from the high Himalayas.
This is my 20th day of hunger fast on water and salt.
This is my 20th day of hunger, fast on water and salt.
And today some 3,000 people are fasting with me at this Martyrs Memorial Park.
And today some 3,000 people are fasting with me at this smart.
सोचिए कि जो फिल्मी कलाकार उनका किरदार निभा रहा है, उनके नाम पर पैसे कमा रहा है और वो उस पर दो शब्द नहीं बोल पा रहा। क्या इस शर्म की बात नहीं है देश के लिए कि हमारे देश में ऐसे फिल्मी कलाकार हैं जो पर्दे पर बड़े हीरो बनते हैं और असल जिंदगी में उनके मुंह से चूं तक नहीं निकलती। अब आपको बताते हैं कि आखिर सोनम वांगचुक भूख हड़ताल पर बैठे क्यों हैं। वो इसलिए बैठे हैं क्योंकि वहां पर जो 80% पॉपुलेशन है वो एसटी की है और इनकी मांग है कि उन्हें छठवीं अनुसूची में शामिल किया जाए। इसका वादा बाकायदा bjp की ओर से किया गया था, प्रधानमंत्री Narendra modi की bjp की ओर से किया गया था, लेकिन वो अब अपने वायदे से पलट गए हैं। ये बात जैसे ही सोनम वांगचुक को एहसास हुई कि अब कुछ भी नहीं होने वाला है तो वो भूख हड़ताल पर जाकर के बैठ गए। लेकिन जरा सोचिए कि हमारे देश के प्रधानमंत्री भी कितने संवेदनहीन हैं कि आज 20वां दिन है उनकी भूख हड़ताल का, लेकिन bjp की ओर से किसी भी मंत्री ने उनसे बात तक नहीं की है। अब बात आती है आमिर खान की। वो इसलिए आमिर खान पर बात करना क्यों और जरूरी है, आपको याद होगा आमिर खान ने एक शो चलाया था सत्यमेव जयते, सत्यमेव जयते। आप शो चला रहे हैं, सत्य की बात कर रहे हैं, लेकिन असल जिंदगी में क्या आप उसका पालन भी कर रहे हैं?
आमिर खान आखिर क्यों नहीं बोल पा रहे? क्या प्रधानमंत्री Narendra modi जी की वजह से डर रहे हैं वो? आप स्क्रीन पर ये तस्वीरें देख रहे हैं, प्रधानमंत्री Narendra modi के साथ आमिर खान सेल्फी ले रहे हैं। अब जरा सोचिए कि जो एक्टर, जो कलाकार सेल्फी खिंचवा रहा हो modi जी के साथ, वो कैसे बोलेगा? ये एक ही काम कर सकते हैं, अंबानी की शादी में नाच सकते हैं, बाकायदा उसकी फोटो शेयर कर सकते हैं, उन पर तारीफें बटोर सकते हैं, लेकिन असल जिंदगी में देश के लिए शायद कुछ काम नहीं आ सकते। जो असल हीरो की जरूरत होती है, और जब कोई विदेशी अगर देश के मुद्दे पर बोल दे तो ये बिलबिला उठते हैं। भाई क्यों बिलबिला उठते हैं? जब बाहर के देश का हिम्मत रखता है अपने देश पर बोलने की, बता सकता है कि ये सच्चाई है, तो आप क्यों नहीं बोल पा रहे? भाई आपने तो इस देश का नमक खाया है, इस देश का नमक खा रहे हैं हर रोज। क्या भारत माता के प्रति एक नागरिक के तौर पर आपकी कोई जिम्मेदारी नहीं है? आप इतने बड़े कलाकार हैं, इतने बड़े लेवल पर आपका नाम है, अगर आप रिक्वेस्ट करेंगे modi जी से तो शायद वो सोनम वांगचुक की मांगों पर विचार करें। लेकिन आपको क्या है, आपको तो सिर्फ फिल्म बनाने से मतलब है, उसके बाद उस कलाकार से कोई भी मतलब नहीं है। ऐसा केवल आमिर खान के साथ ही नहीं है, आपने देखा होगा द कश्मीर फाइल्स, कश्मीरी पंडितों का भला नहीं हुआ, लेकिन फिल्म बनाने वालों का और नेताओं का उससे जो प्रोपेगेंडा हुआ वो जरूर भला हो गया। दोस्तों इस पूरे मसले पर आप क्या सोचते हैं और कौन-कौन से फिल्मी कलाकार आपको डरपोक लगते हैं असल जिंदगी में, कमेंट करके जरूर बताइएगा। इस वीडियो को हर जगह शेयर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, साथ ही साथ Saral Talk के Facebook, Twitter, Telegram, Instagram page को आप जरूर फॉलो कीजिए। और अंत में सभी से एक अपील है कि Saral Talk को ज्वाइन बाय थैंक्स बटन के द्वारा सपोर्ट कीजिए, जिससे हम और बेहतर कार्य कर सकें। नमस्कार।